नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आकांक्षा राय, टॉकिंग Pollitty में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम लोग Plato की वीडियो सीरीज़ कवर कर रहे हैं। पार्ट वन ऑलरेडी अपलोडेड है जिसमें हम लोगों ने Plato का ब्रीफ इंट्रोडक्शन और theory of ideas को कवर किया था। इस पार्ट में हम लोग Plato के theory of justice को कवर करेंगे। तो अगर आपने अभी तक पार्ट वन नहीं देखा है तो जाकर ज़रूर देखिए, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि इस पूरे वीडियो में हम लोग Plato के theory of justice के बारे में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले हम लोग एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन देखेंगे जिसमें हम लोग देखेंगे कि हम कि Plato ने जो theory of justice दिया वो क्यों दिया और किस बुक में दिया। फिर हम लोग बैकग्राउंड देखेंगे जिसमें हम देखेंगे कि Plato ने उस वक्त की किन किन एग्जिस्टिंग थियरीज को क्रिटिसाइज़ करते हुए, रिजेक्ट करते हुए, प्रॉपर रीज़न देते हुए फिर अपनी थियरी दी है। फिर हम लोग देखेंगे कि Plato ने कैसे justice को दो लेवल पर एक्सप्लेन किया है, इंडिविजुअल लेवल और सोशल लेवल, ये दोनों चीज़ें देखेंगे। फिर ये, ये जो Plato की जो एक्चुअल theory of justice है वो यहीं देखेंगे थर्ड पॉइंट में, जहाँ पे हम लोग उसको दो लेवल पे देखेंगे, इंडिविजुअल लेवल और सोशल लेवल। फिर ये जो एक स्टेटमेंट है, state is individual writ large, बहुत upsc एग्जाम्स और ऐसे एग्जाम्स में इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है कि state is individual writ large explain, तो इसका मतलब हम लोग समझेंगे। उसके बाद हम लोग criticism of Plato देखेंगे कि कैसे लोगों ने क्या-क्या आर्ग्यूमेंट्स दे करके Plato की theory of justice को क्रिटिसाइज किया। तो सो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो देखो दोस्तों, अगर आपने Plato का फर्स्ट पार्ट वाला वीडियो देखा है तो आपको पता होगा कि Plato एक ideal state स्टैब्लिश करना चाहते थे। ideal state क्या है? तो एक ideal state ऐसा स्टेट है, उनके लिए एक सपना है, वो Plato का एक सपना है जो वो स्टैब्लिश करना चाहते हैं एथेंस में। Plato उस वक्त एथेंस में क्या था कि डेमोक्रेसी तो थी लेकिन उसकी कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब थी। Plato के गुरु Socrates को वहाँ के राजा ने जहर दे के मार दिया। तो अब Plato को लगता था कि एक ऐसी जगह जहाँ पे सबसे वाइजेस्ट मैन को ही जहर दे के मार दिया गया तो वहाँ का सिस्टम कितना ख़राब है। तो इस चीज़ को ठीक करने के लिए, वहाँ के सिस्टम को ठीक करने के लिए वो बहुत अपनी फ़िलॉसफी देते थे। पढ़ाई की उन लोगों ने, उन्होंने एथेंस से बाहर निकले, जगह जगह घूमे और वहाँ के सिस्टम को देखा और फिर वो एक अपना उन्होंने व्यू बनाया कि एक ideal state ऐसा होना चाहिए। तो उसी ideal state को स्टैब्लिश करने के लिए वो कहते थे कि justice जो है ना वो सबसे इम्पॉर्टेंट एलिमेंट है। अगर ideal state स्टैब्लिश करना है तो justice जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, मतलब justice तो स्टैब्लिश होना ही चाहिए और इसीलिए वो अपनी theory of justice लेकर आते हैं।
तो उनकी जो theory of justice है, वैसे तो Plato ने 36 बुक्स लिखी हैं, 40 साल की उम्र में उन्होंने republic लिखी थी। अब ये जो republic है ना, ये बुक उनकी सबसे फेमस बुक है। अब देखो, इसी बुक में उन्होंने theory of justice दिया है। theory of justice, ये जो republic है, इसका जब ट्रांसलेशन हुआ इंग्लिश में तो इसका नाम पड़ा कंसर्निंग justice. क्यों? क्योंकि इस पूरे बुक में जो सेंट्रल प्रॉब्लम है वो justice है, मतलब कि सेंट्रल आइडिया उसका वही है, justice के बारे में ही बात हो रही है इस पूरे बुक में, तो इसलिए इस बुक का नाम कंसर्निंग justice पड़ा। अब देखो, एक चीज़ यहाँ पे मैं क्लियर कर देना चाहती हूँ, बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि जब theory of justice पढ़ते हैं तो वहाँ सुनते हैं कि Socrates ने ये कहा, Socrates ने वो कहा, तो वो कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये Plato की theory है कि Socrates की theory है। तो यहाँ पे कंफ्यूज होने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है, क्योंकि ये theory तो Plato की ही है, लेकिन उन्होंने, देखो Plato के गुरु थे Socrates, तो Plato, Socrates ने अपनी कोई बुक नहीं लिखी है, Plato ने ही अपनी बुक्स के बारे, बुक्स में उनके बारे में बताया है। तो उनको एक ट्रिब्यूट पे करते हुए, उनको एक रेस्पेक्ट देते हुए Plato ने अपनी बुक the Republic में उनको एक कैरेक्टर का रोल दिया है, एक कैरेक्टर प्ले किया है Socrates ने, जिसमें वो एक philosopher, एक टीचर का रोल प्ले कर रहे हैं, जिसमें वो बहुत सारे स्टूडेंट्स को क्वेश्चन पूछ रहे हैं, उनसे आ, पूछ रहे हैं कि बताओ justice क्या है, और भी बहुत से क्वेश्चंस पूछ रहे हैं, और उसके बाद जब वो उनका आंसर नहीं दे पाते हैं तो Socrates जो है वो उसका सही आंसर देते हैं। तो इनडायरेक्टली Plato ही ये सारा कुछ बोल रहे हैं, Plato ही आंसर दे रहे हैं, लेकिन Socrates जो है वो उनकी बुक the Republic में एक रोल प्ले कर रहे हैं। तो कहीं भी आपको सुनाई दे theory of justice में कि Plato, Socrates ने ये कहा, तो आप समझ जाना कि वो Plato ही कह रहा है, Socrates उसकी बुक का एक कैरेक्टर है जो कि एक्चुअल में उनके टीचर थे, जो, जिनको ट्रिब्यूट पे करते हुए Plato ने उनको एक कैरेक्टर दिया है। So let's move on to the next slide. अब यहाँ पे हम लोग बैकग्राउंड देखते हैं। अब देखो, Plato ऐसे ही आकर के अपनी theory तो दे नहीं देते हैं कि ये लो मेरी theory of justice और इसे इम्प्लीमेंट कर लो, मान लो कि यही है theory of justice. नहीं, वो उस वक्त जो एग्जिस्टिंग थियरीज हैं उसको क्रिटिसाइज़ करते हैं, और क्रिटिसाइज़ ऐसे ही नहीं करते हैं, प्रॉपर रीज़न देते हैं कि देखो ये इस वक्त की जो ये वाली theory है ना, ये इस इस रीज़न की वजह से गलत है और अब मेरी theory सुनो, ऐसा वो कहते हैं। तो बैकग्राउंड में हम लोग देख लेते हैं कि क्या-क्या थियरीज थी जिसको Plato क्रिटिसाइज़ करते हैं। तो traditional theory of Cephalus and Polemarchus, तो ये जो सेफेलस और पॉलीमार्कस हैं ये आ, इस बुक में, ये सब बुक में हो रहा है, तो republic में, क्योंकि वहीं उन्होंने अपनी theory दी थी। तो सेफेलस और पॉलीमार्कस जो कि Socrates के आ, disciples, शिष्यों का रोल प्ले कर रहे हैं republic में, तो उन्होंने अपनी जो बात बताई, जब Socrates ने पूछा कि justice क्या है, तो सेफेलस ने कुछ कहा, पॉलीमार्कस ने कुछ कहा। तो ये जो उन्होंने जो बात कही उससे ये पता चलता है कि वो एक ट्रेडिशनल व्यू रखते थे, इसलिए उनकी theory को ट्रेडिशनल theory कहा गया।
अब देखो सिफेलस से जब Socrates पूछते हैं कि बताओ justice क्या है, तो सिफेलस कहते हैं कि justice is to speak the truth and pay one's debt. मतलब justice का मतलब है कि सच बोलो, सत्य बोलो और अपने ऋण को चुका दो, यही justice है। तो अब Plato क्रिटिसाइज करते हैं इस चीज़ को, वो कहते हैं कि नहीं, अगर मान लो सच बोलने के चक्कर में कोई अपने देश के सीक्रेट्स को रिवील कर देता है, ठीक है, तो क्या वहाँ पे justice स्टैब्लिश हो पाएगी? नहीं, कभी नहीं। तो ये बोलते हैं कि भैया तुम्हारा स्टेटमेंट, तुम्हारी थियरी गलत है। अब पॉलीमार्कस से पूछा जाता है आप बताओ justice क्या है, तो वो कहते हैं कि justice consists in giving each person his due which implies doing good to friends and evils to enemies. वो कहते हैं कि justice का मतलब होता है, ये भी ड्यू पे करने की बात करते हैं, ऋण चुकाने की, कर्ज चुकाने की बात करते हैं, और कहते हैं कि जो भी दोस्त है ना, जो भी अच्छे लोग हैं उनके साथ अच्छा व्यवहार करो, जो बुरे हैं उनके साथ बहुत बुरा व्यवहार करो, ऐसा वो कहते हैं। तो Plato इस चीज़ का पूरा क्रिटिसाइज़ करते हैं और वो कहते हैं कि justice जो है ना वो इनजस्टिस को कभी कंटेन नहीं कर सकता है। किसी के साथ भी इनजस्टिस करना चाहे वो कैसा भी हो, आ, कैसा भी हो, मतलब अगर लॉ के अकॉर्डिंग उसको सज़ा दी जा रही है तो वो एक अलग बात है, लेकिन अगर आ, किसी के भी साथ Plato के अकॉर्डिंग इनजस्टिस करना वो justice का पार्ट कभी नहीं हो सकता है। तो वो इस इनकी थियरी को भी पूरी तरह से क्रिटिसाइज़ करते हैं। अब देखो सिफेलस और पॉलीमार्कस ने जो ट्रेडिशनल थियरी दी है, इन दोनों ने ये बात कही है कि अपना ऋण चुका देना, अपना कर्ज पे कर देना। Plato इसको क्रिटिसाइज़ करते हैं, वो कहते हैं कि अगर मान लो आपने अपने किसी दोस्त से वेपन उधार में ले लिया है, कोई अस्त्र, कोई औजार, जैसे कोई गन या कुछ ऐसी चीज़ उधार ले ली है, उस वक्त तो उसकी मेंटल कंडीशन ठीक थी, लेकिन जब आप उसको वापस लौटा रहे हो तो उसकी मेंटल जो हेल्थ है वो अच्छी नहीं है, तो अब तो वो सोसाइटी के लिए बहुत हार्मफुल हो जाएगा, वो कुछ भी कर सकता है। तो यहाँ पे तो justice स्टैब्लिश नहीं हो रहा है ऋण को, अपने कर्ज को चुकाते हुए। तो वो इस थियरी को क्रिटिसाइज़ करते हैं पूरी तरह से, ट्रेडिशनल थियरी को। और फिर देखते हैं कि रेडिकल थियरी ऑफ थ्रेसिमैकस क्या है। तो थ्रेसिमैकस भी एक स्टूडेंट होते हैं, एक डिसिपल का रोल प्ले करते हैं Republic में, उनसे भी पूछा जाता है justice क्या है, तो वो कहते हैं might is right, justice is interest of stronger. वो कहते हैं कि सोसाइटी में जो भी स्ट्रॉन्गर हैं, जो भी सबसे स्ट्रॉन्गर हैं, उनके इंटरेस्ट में जो चीज़ें हो रही हैं वही justice है, और उनके इंटरेस्ट के अगेंस्ट जो चीज़ें हो रही हैं वो इनजस्टिस है। जैसे कि वो कहते हैं कि गवर्नमेंट जो रूल बनाती है वो अपने लिए, अपने इंटरेस्ट को पूरा करने के लिए बनाती है, अपना उल्लू सीधा करने के लिए बनाती है, और वो जो रूल्स बनाती है अपने लिए वही justice है, और उसके खिलाफ अगर कुछ हो रहा है तो वो इनजस्टिस है। तो भैया ये तो पूरी तरह से मतलब Plato क्रिटिसाइज़ करते हैं और कहते हैं कि एक फिजिशियन का काम होता है अपने पेशेंट को क्योर करना, उसको ठीक करना, नहीं कि ना कि उससे पैसे ऐंठना। ठीक उसी तरह गवर्नमेंट भी एक आर्ट है और उसका एम होता है कि वो जो भी लोगों को गवर्न कर रहा है उनके भलाई के लिए काम करे, उनके वेलबींग के लिए काम करे। ठीक है, तो Plato रेडिकल theory को भी जो कि थ्रासिमैकस की थी उसको भी पूरी तरह से क्रिटिसाइज़ किया और प्रॉपर रीज़न दिया। फिर ग्लाउकन आते हैं। ग्लाउकन की theory प्रैग्मेटिक theory होती है, थोड़ी सी बिहेवियरल बात करते हैं वो। ग्लाउकन से जब पूछा जाता है आप बताओ justice क्या है, तो वो कहते हैं कि justice is the child of fear, it is the need of the weak who constitutes the majority of society. अब देखो ग्लाउकन कहते हैं कि अगर सोसाइटी में सबको कह दिया जाए कि एक दूसरे को जितना जो चाहे सप्रेस कर सकता है तो सब एक दूसरे को सप्रेस करेंगे, लेकिन जो मेजॉरिटी ऑफ सोसाइटी है ना वो वीकर सेक्शन से बनी हुई है, तो मेजॉरिटी ऑफ लोग जो है वो सप्रेस होते हो, आ, हो जाएंगे। मतलब कि वो बताता है कि justice का जन्म कहाँ से हुआ। वो कहता है सबको ये अलाउ, शुरू में अलाउ था कि एक दूसरे को जितना चाहो सप्रेस करो, तो सबसे मेजॉरिटी ऑफ सोसाइटी जो है वो सप्रेस हो रही थी, तो उन लोगों ने मिल करके कहा कि आओ एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट, एक अग्रीमेंट करते हैं कि हम लोग ये ये काम नहीं करेंगे एक दूसरे के साथ, क्योंकि ये जस्ट, और हम लोग ये मान लेंगे कि ये करना जस्ट नहीं है। और ग्लाउकन के अकॉर्डिंग यहीं से justice का उत्पत्ति मतलब ओरिजिन हुआ, मतलब कि ज-, उनके अकॉर्डिंग justice एक डर की वजह से पैदा हुआ और एक पावर की वजह से, मतलब जो, अ, स्ट्रॉन्गर, अ, लोग थे जो सप्रेस कर रहे थे उनके पावर की वजह से, और वीकर सेक्शन जो डर रहे थे सप्रेस्ड होने से, उनके डर की वजह से यहाँ पे एक justice जो है वो पैदा हुआ। तो, अ, इस, अ, उनके अकॉर्डिंग justice ये है और वो एक वीकर सेक्शन की ज़रूरत है, उनकी नीड है। तो इस चीज़ को Plato पूरी तरह से क्रिटिसाइज़ करते हैं और वो कहते हैं कि फियर और पावर से कभी justice स्टैब्लिश नहीं हो सकता, क्योंकि तुम समझते हो कि justice एक लीगल टर्म है, नहीं, justice तो एक नेचुरल टर्म है, एक नेचुरल चीज़ है जो कि इंसान के अंदर इनबिल्ट होनी चाहिए, वो उसके अंदर होनी ही चाहिए। ठीक है, तो Plato इस चीज़ को पूरी तरह से क्रिटिसाइज़ करते हैं। अब हम लोग देखेंगे कि अब देखो Plato ने बता दिया कि भैया तुम लोगों की theory तो जो है वो पूरी तरह से गलत है, ये ये रीज़न है, तुम्हारी theory नहीं सही है justice की। अब सुनो मेरी theory क्या है, सुनो सच में justice क्या है, theory of justice सच में क्या कहती है। तो अब देखो Plato जो अपनी theory of justice देते हैं उसमें वो justice को दो लेवल पे एक्सप्लेन करते हैं, एक इंडिविजुअल लेवल पे justice क्या है और फिर सोशल लेवल पे justice क्या है। ऑब्वियस सी बात है, अगर इंडिविजुअल लेवल पे justice स्टैब्लिश हो जाता है तो सोशल लेवल पे justice अपने आप स्टैब्लिश हो जाएगा। तो इसी चीज़ को एक्सप्लेन करते हुए Plato जो है अपनी theory of justice को दो लेवल पे एक्सप्लेन करते हैं, इंडिविजुअल लेवल और social level. So let's see क्या होता है।
अब देखो इंडिविजुअल लेवल पे justice क्या है। अगर आपने लास्ट video देखा है तो आपको पता होगा कि हमारी आत्मा के अंदर, हमारे सोल के अंदर तीन जो हैं वो एलिमेंट्स होते हैं, reason, courage and appetite. Reason का जो एलिमेंट एलिमेंट और ये तीनों जो एलिमेंट्स हैं ना वो सबके में बराबर नहीं होते हैं। किसी में रीज़न ज़्यादा है, किसी में करेज ज़्यादा है, किसी में एपेटाइट ज़्यादा है। रीज़न का एलिमेंट जो है, जैसे कि हम किसी से क्वेश्चन करते हैं, तर्क वितर्क करते हैं, अपने आप से क्वेश्चन करते हैं कि ये क्या हो रहा है, क्या सही है, क्या गलत है, तो ये हमारे रीज़न का एलिमेंट है। करेज, अगर कोई हमें सप्रेस कर रहा है लेकिन हम अपनी आवाज़ उठा रहे हैं, कहीं पे भी हम आ, हमारे अंदर हिम्मत है, हम अपने लिए बोल पाते हैं, दूसरों के लिए बोल पाते हैं, तो ये हमारे करेज वाले एलिमेंट को रिप्रेजेंट करता है। और तीसरा जो है एपेटाइट, तो एपेटाइट हम आ, का जो एलिमेंट है उसकी वजह से हम जो है धन इकट्ठा करते हैं, हमारे अंदर भूख होती है, धन की भूख, वेल्थ इकट्ठा करने की भूख, तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो ये तीनों एलिमेंट हमारे सोल के अंदर होता है। तो Plato कहता है कि इंडिविजुअल लेवल पे justice स्टैब्लिश करने के लिए ज़रूरी है कि हमको पता चल जाए, एक इंडिविजुअल रियलाइज़ करे कि उसके अंदर तीनों में से कौन सा एलिमेंट डोमिनेंट है और उसी एलिमेंट के अकॉर्डिंग वो अपना प्रोफेशन चूज़ करे। वो प्रॉपरली बताते हैं कि किस एलिमेंट, मतलब जो डोमिनेंट ट्रेड है उसके अकॉर्डिंग लोगों को क्या काम करना चाहिए। जैसे इस टेबल में आप देखो, जो जिनके अंदर रीज़न का एलिमेंट ज़्यादा है Plato उनको मैन ऑफ गोल्ड कहते हैं, जिनके अंदर करेज का एलिमेंट ज़्यादा है मैन ऑफ सिल्वर, और जिनके अंदर एपेटाइट का एलिमेंट ज़्यादा है उनको मैन ऑफ कॉपर कहते हैं। अब देखो Plato कहते हैं अगर रीज़न का एलिमेंट ज़्यादा है तो तुम रूलर बन जाओ, रूलर क्लास को ज्वाइन कर लो, रूल करो, लॉज बनाओ। अगर करेज का एलिमेंट ज़्यादा है तो सोल्जर बन जाओ, इंश्योर करो देश की सिक्योरिटी को। अगर एपेटाइट का एलिमेंट ज़्यादा है तो प्रोड्यूसर बन जाओ, प्रोडक्शन का काम करो। तो Plato का जो जस्ट theory of justice है वो इंडिविजुअल लेवल पे justice की बात यही करता है। वो कहता है कि इंडिविजुअल लेवल पे justice स्टैब्लिश करना है तो अपने सबसे डोमिनेंट ट्रेट को रियलाइज़ करो, उसके बाद उसके अकॉर्डिंग इन तीनों में से कोई भी प्रोफेशन चूज़ करो और वहाँ पे अपना हंड्रेड परसेंट दो, तो इंडिविजुअल लेवल पे justice स्टैब्लिश हो जाएगा। अब देखते हैं कि सोशल लेवल पे justice क्या होता है। Let's move on to next slide. अब देखो इंडिविजुअल लेवल पे justice स्टैब्लिश हो गया तो इनडायरेक्टली सोशल लेवल पे भी हो ही जाएगा। अब देखो कैसे होगा, क्योंकि अब देखो इंडिविजुअल लेवल पे सबने डिसाइड कर लिया कि उनके अंदर डोमिनेंट ट्रेट कौन सा है और उनको कौन सा क्लास ज्वाइन करना है तीनों में से। तो अब क्या होगा, पूरी सोसाइटी जो है वो तीन क्लास में डिवाइड हो जाएगी। कौन कौन सा क्लास, एक रूलर क्लास, फिर सोल्जर क्लास और फिर ट्रेडर क्लास। तीन, तीनों, अ, तीन पार्ट में सोसाइटी डिवाइड हो गई। अब जो है तीनों पार्ट अपना अपना काम फुल एफिशिएंसी के साथ साथ कर रहे हैं, ठीक है, और कोई एक दूसरे के काम में इंटरफेयर नहीं कर रहा है। अगर ये तीनों चीज़ें फुलफिल हो गई ना, तीसरी चीज़ क्या है कि जो रू-, जो, अ, मैन ऑफ गोल्ड है वो मैन ऑफ सिल्वर और कॉपर इन दोनों को रूल कर रहा है। अगर ये तीन चीज़ स्टैब्लिश हो गई तो सोशल लेवल पे भी justice स्टैब्लिश हो जाएगा। चलिए फिर से एक बार देख लेते हैं कि इंडिविजुअल लेवल पे justice स्टैब्लिश हो गया, हमें पता चल गया कि हमारे अंदर कौन सा एलिमेंट ज़्यादा है और हमने वो प्रोफेशन चूज़ कर लिया। अब सोशल लेवल पे justice कैसे स्टैब्लिश होगा? अब हर इंसान को पता चल गया, हर इंडिविजुअल को सोसाइटी में पता चल गया कि उसके अंदर कौन सा डोमिनेंट ट्रेट है, तो पूरी सोसाइटी तीन सोशल क्लास में डिवाइड हो जाएगी, ruler class, soldier class and, uh, producer class. अब क्या होगा, अब तीनों, अब सोशल लेवल पे justice स्टैब्लिश करने के लिए ज़रूरी है कि तीनों क्लास जो है अपने डोमिनेंट ट्रेट के अकॉर्डिंग अपना काम फुल एफिशिएंसी के साथ करे। दूसरी बात, जो मैन ऑफ गोल्ड है वो मैन ऑफ सिल्वर और मैन ऑफ कॉपर को रूल करे, जो कि ऑब्वियसली उनका काम है, और कोई एक दूसरे के काम में इंटरफेयर ना करे। मतलब कि जो रूलर क्लास है उनके काम में सोल्जर क्लास और ट्रेडर क्लास ना इंटरफेयर करे और रूलर क्लास इन दोनों के काम में इंटरफेयर ना करे। अगर ये तीनों चीज़ें स्टैब्लिश हो गई तो सोशल लेवल पे justice स्टैब्लिश करने से कोई नहीं रोक सकता plato के अकॉर्डिंग। तो ये थी plato की theory of justice individual level पे और सोशल लेवल पे। अब एक बार देख लेते हैं कि plato के अकॉर्डिंग उनका जस्ट स्टेट क्या है। So according to Plato, a just state is where society is divided into three classes, each performing task according to natural abilities, natural attributes, that is spiritual quality of soul, and not interfering in others' task. Same बात जो अभी तक हमने कही। सो, अगर आपसे कोई भी पूछता है, अगर कभी भी अ, plato की theory of justice आपके दिमाग में आती है तो आपको ये तीन चार लाइन तो समझ ही लेनी है कि plato की theory of justice का यही मतलब है कि इंडिविजुअल लेवल पे पहले justice स्टैब्लिश करो, पहले पता करो कि तुम्हारे अंदर कौन सा एलिमेंट, कौन सा ट्रेट ज़्यादा है, उस प्रोफेशन को ज्वाइन करो। पूरा सोसाइटी अगर इस तरह से कर लेता है तो पूरा सोसाइटी तीन सोशल क्लास में डिवाइड हो जाएगा। तीनों सोशल क्लास अगर अपना काम फुल एफिशिएंसी के साथ करते हैं और, और जो रूलर क्लास है वो मैन ऑफ, अ, कॉपर और मैन ऑफ सिल्वर को रूल करता है, मैन ऑफ गोल्ड, और कोई किसी के काम में इंटरफेयर नहीं करता है, तो एक जस्ट सोसाइटी स्टैब्लिश हो जाएगी, एक जस्ट स्टेट, justice जो है वो स्टैब्लिश हो जाएगा सोसाइटी में। और अगर ये हो गया ना तो plato का सपना पूरा हो जाएगा। कैसे पूरा होगा? क्योंकि plato एक ideal state बनाना चाहते थे, तो अगर justice का एलिमेंट सोसाइटी में स्टैब्लिश हो गया तो ideal state अपने आप स्टैब्लिश हो जाएगा। इसीलिए plato theory of justice की बात करते हैं। So let's move on to the next slide. अब ये जो स्टेटमेंट की बात हमने की थी कि state is individual writ large. अब देखो, जो बच्चे सिविल सर्विसेज, अ, की तैयारी करते हैं या फिर स्टेट, अ, सर्विसेज की तैयारी करते हैं, तो वहाँ पे जो, अ, पॉल साइंस ऑनर्स स्पेशली, अगर उनसे क्वेश्चन पूछ, पॉल साइंस ऑप्शनल, सॉरी, पॉल, जिनका ऑप्शनल politicalscience है, तो वहाँ पे जो कई बार डायरेक्टली क्वेश्चन नहीं पूछता है, वहाँ पे एक ऐसा स्टेटमेंट दे देगा जैसे कि state is individual writ large, explain it. तो आप सोचने लग जाओगे कि ये क्या है, तो ये कुछ नहीं है, ये Plato की theory of justice का ही एक स्टेटमेंट है, उसी को एक्सप्लेन करता है, आ, मतलब उसी से आया हुआ है, तो इसको एक्सप्लेन करते हैं। इसका मतलब यही है कि state is individual writ large, मतलब देखो मैंने दो ट्रायंगल रिप्रेजेंट किया है, एक इनर ग्रीन ट्रायंगल जो कि इंडिविजुअल को रिप्रेजेंट करता है और आउटर पिंक ट्रायंगल जो कि स्टेट को रिप्रेजेंट करता है। तो देखो अगर बहुत सारे इंडिविजुअल्स से मिल करके ही तो स्टेट बना है, तो ये स्टेटमेंट ये कहता है कि state is the bigger version of the individual. और ये क्यों ये बात कहता है, क्योंकि देखो स्टेट जो है वो इंडिविजुअल का बिगर वर्जन है, तो उस इंडिविजुअल के जैसे कैरेक्टर्स होंगे बिगर लेवल पे स्टेट भी वही रिप्रेजेंट कर रहा है। आइए इसको और समझते हैं। ये जो Plato का मैंने कोट कर दिया है कि उन्होंने कहा कि state doesn't come out of oak और rock, it inherits in mind of people living in the state. तो इस तरह के कोट्स अगर आप अपने आंसर्स में यूज़ करते हो, चाहे वो आ, किसी एंट्रेंस एग्ज़ाम या या upsc ही क्यों ना हो या फिर आपका कॉलेज एग्ज़ाम ही क्यों ना हो, आपके आंसर को ये बहुत ज़्यादा इम्पैक्टफुल बनाता है। फिर देखो इस स्टेटमेंट का क्या मतलब है, state is individual sorry writ large. Third point देखते हैं। देखो nature of state will depend on the character of individual, like man like state. Again this quote will be very informative. Now इसका क्या मतलब है कि एक जस्ट स्टेट में ही एक जस्ट मैन में ही एक जस्ट स्टेट होता है, मतलब एक मैन जस्ट मैन से ही एक जस्ट स्टेट बनता है। तो इसका मतलब यही है कि एक इंडिविजुअल का कैरेक्टर कैसा है वही डिफाइन करेगा कि पूरे स्टेट का कैरेक्टर कैसा है। अगर सारे इंडिविजुअल्स के अंदर वही कैरेक्टर्स हैं तो वो एक स्टेट लेवल पे भी जो है वही कैरेक्टर उभर करके सामने आएगा। Plato कहते हैं कि देखो, Plato एक और बात कहते हैं, principles governing life of individual and principles governing state can't be different from each other, that is idea of good life and good political life can't be separated from each other. इसका मतलब क्या है, देखो एथिक्स क्या होता है, हम एथिक्स का मतलब है कि हम अपनी इंडिविजुअल लेवल पे हम जो एक अपने लिए गुड लाइफ अचीव करना चाहते हैं तो उसको अचीव करने के लिए हमारे जो प्रिंसिपल्स हैं ना वही एथिक्स है। कि एथिक्स का मतलब हमें क्या करना चाहिए अपनी ज़िंदगी में, अच्छा एक अच्छी ज़िंदगी एक स्टैब्लिश करने के लिए, वही हमारे वही प्रिंसिपल्स हमारे एथिक्स हैं। और पॉलिटिक्स क्या है, प्रिंसिपल्स गवर्निंग स्टेट। अब स्टेट को गवर्न करने के लिए जो प्रिंसिपल्स हैं वो पॉलिटिक्स है। तो हमारे हमें इंडिविजुअल लेवल पे हमारी लाइफ को गवर्न करने के जो प्रिंसिपल्स हैं उनको हम एथिक्स कहते हैं, और स्टेट लेवल पे जो प्रिंसिपल्स गवर्न करते हैं स्टेट को वो पॉलिटिक्स होते हैं। तो ऑब्वियस सी बात है कि अगर हम जो हैं अपने लेवल पे जो अपनी लाइफ गवर्न कर रहे हैं वो हमारे एथिक्स अगर अच्छे होंगे तो ऑब्वियस सी बात है कि स्टेट लेवल पे भी एथिक्स जो है, स्टेट को जो रूल्स गवर्न कर रहे हैं वो भी अच्छे हो जाएंगे। अब कैसे होंगे ऐसे, ऐसा कैसे होगा? देखो अगर हर इंसान जो है वो अच्छा अच्छे काम करे, अच्छी सोच रखे, जैसे कि हमारे लीडर्स को ही देख लो, वो भी अगर इंडिविजुअल लेवल पे अपने एथिक्स को फॉलो करें, अपने प्रिंसिपल्स को, अपने अच्छे प्रिंसिपल्स को फॉलो करें, तो क्या पॉलिटिकल लेवल पे एक justice वाली बात स्टैब्लिश नहीं हो जाएगी? तो यही बात यहाँ पे एक्सप्लेन करने की कोशिश की गई है कि एक गुड लाइफ और गुड पॉलिटिकल लाइफ दोनों में अंतर नहीं है। अगर हर इंसान एक गुड लाइफ जो है वो अक्वायर करने की कोशिश करे और अच्छे प्रिंसिपल्स को फॉलो करे तो ऑटोमेटिकली जो है स्टेट लेवल पे भी अच्छे प्रिंसिपल स्टैब्लिश हो जाएंगे, एक जस्ट स्टेट, एक ideal state स्टैब्लिश हो जाएगा। तो state is individual writ large का मतलब यही है। जब भी स्टेटमेंट सामने आए तो आप बस समझ लो कि बहुत सारे इंडिविजुअल से मिलकर स्टेट बना है और एक इंडिविजुअल के अंदर जो कैरेक्टर्स होंगे, सबके अंदर जो कैरेक्टर्स होंगे, ऑटोमेटिकली स्टेट का कैरेक्टर भी वैसा ही हो जाएगा। तो ज़रूरी है कि हम इंडिविजुअल लेवल पे जो है ट्रांसफॉर्मेशन लेकर आएँ, तो स्टेट लेवल पे ट्रांसफॉर्मेशन अपने आप आ जाएगा। अगर हम कहते हैं कि जो लीडर्स हैं वो ख़राब हो रहा है, तो ज़रूरी है कि हम अब जो बच्चे, ये I am explaining from my side कि अगर अब जो बच्चे स्कूल में आ रहे हैं, हम लोग उनको जो है मॉरल साइंस जो है वो एकदम सीरियसली सिखाएं, तो बड़े होकर वही तो हमारे नेता, अभिनेता और बड़ी बड़े बड़े पोस्ट को अक्वायर करेंगे, तो वो ऑटोमेटिकली वो स्टेट लेवल पे सब कुछ ठीक हो जाएगा। तो पहले जड़ों को ठीक करो तो फिर पेड़ अपने आप खूबसूरती निकल कर आएगा, ठीक है। तो ये था स्टेट की, ये था state is individual writ large का मतलब। So let's move on to the next slide. अब देखो लास्ट में हम लोग Plato का क्रिटिसिज्म देखेंगे कि दोस्तों देखो video बनाने में बहुत मेहनत लगती है, so please like share and subscribe. अब देखो criticism of Plato's theory of justice. बहुत सारे लोगों ने Plato की theory of justice को अलग-अलग आर्ग्यूमेंट दे करके क्रिटिसाइज़ किया। सबसे पहले अ, लोगों ने कहा कि justice should have been a legal concept. देखो justice जो है Plato की theory के अकॉर्डिंग एक मॉरल कंसेप्ट है। वो कहते हैं कि justice का मतलब ये नहीं है कि कुछ लिख दिया तुमने दस्तावेज पे कि ये ये काम करना सही नहीं है, ये इनजस्टिस है और जो भी ये करेगा उसको सज़ा मिल जाएगी। जैसे हमारे यहाँ होता है, अभी हमारे यहाँ क्या है, कॉन्स्टिट्यूशन है, कॉन्स्टिट्यूशन में सब कुछ लिखा हुआ है, सब कुछ लिखा हुआ है क्या आ, क्या क्या हम नहीं कर सकते हैं, वो उसके लिए हमें पनिशमेंट मिलेगा और वो justice नहीं है, तो फिर ये वाली लीगल कंसेप्ट की बात आ जाती है हमारे यहाँ। लेकिन जो Plato कहते हैं कि ऐसा नहीं होना चाहिए, justice जो है वो मॉरली इनबिल्ट होना चाहिए, सबके अंदर होना चाहिए, सबको पता होना चाहिए। और ऐसा नहीं है कि मेरे लिए justice अलग होना चाहिए और तुम्हारे लिए अलग। पूरी सोसाइटी में सारे इंडिविजुअल्स के लिए justice एक ही का प्रिंसिपल एक ही होना चाहिए। सबको पता होना चाहिए कि क्या justice है, उसको कहीं लिख के नहीं दिख, अ, सिखाया जाना चाहिए कि देखो ये justice है, वो सबके अंदर इनबिल्ट होना चाहिए। Plato का कंसेप्ट ये था। लेकिन इस चीज़ को बहुत से लोग क्रिटिसाइज़ करते हैं और वो कहते हैं कि जो justice है उसको एक लीगल कंसेप्ट होना चाहिए, ना कि एक मॉरल कंसेप्ट। दूसरे, दूसरा आर्ग्यूमेंट लोग क्या देते हैं कि Plato की जो theory of justice है ना, वो किसी इंडिविजुअल के ओवरऑल डेवलपमेंट को नहीं होने देती है। क्यों? क्योंकि Plato कहते हैं कि अपने अंदर के डोमिनेंट ट्रेट को पहचानो, उस हिसाब से तीनों में से कोई एक प्रोफेशन चूज़ करो और पूरी ज़िंदगी उसी प्रोफेशन में काम करो, तुम अपना प्रोफेशन चेंज मत करो। तो इस चीज़ को क्रिटिसाइज़ करते हुए उनके क्रिटिसाइज़र्स कहते हैं कि देखो भले ही इंसान के अंदर कोई एक ट्रेट डोमिनेंट हो, लेकिन बाकी दो ट्रेट भी तो होते ही हैं ना, तो वहाँ पे उन ट्रेट्स को क्यों सप्रेस किया जाए, क्यों ओवरऑल डेवलपमेंट नहीं होना चाहिए। तो इस पॉइंट को देते हुए लोग Plato को क्रिटिसाइज़ करते हैं, ठीक है। और वो लोग ये भी कहते हैं कि कोई अपना प्रोफेशन चेंज नहीं कर सकता, ये भी बहुत गलत बात है। तो थर्ड पॉइंट जो उनके अगेंस्ट जो आर्ग्यूमेंट दिया जाता है वो ये है कि Plato की theory of justice में Plato ने पूरा पावर जो है वो रूलर क्लास को दे दिया है। मतलब कि वो कहते हैं कि उन्हीं के हाथ में सारा पावर होगा, वही रूल करेंगे। तो वो कह और उनके क्रिटिसाइज़र्स कहते हैं कि एक स्मॉल क्लास को पूरा पावर दे देना ये कहीं भी सही बात नहीं है, क्योंकि मान लो जो philosopher क्लास है उसके अंदर भले ही रीज़न का एलिमेंट डोमिनेंट होता होगा, लेकिन बाकी दो एलिमेंट्स भी तो हैं, एपेटाइट भी तो है, करेज भी तो है। अगर मान लो किसी पर्टिकुलर सर्कमस्टांस में, किसी पर्टिकुलर सिचुएशन में इन दोनों में से कोई एक एलिमेंट डोमिनेट कर गया, फिर तो बहुत बवाल हो जाएगा, फिर तो वो डिक्टेटर हो जाएगा, पूरा सिस्टम ही बर्बाद कर देगा। तो फिर वो कहते हैं कि उनके क्रिटिसाइज़र्स कहते हैं कि किसी भी एक पर्टिकुलर क्लास में, स्मॉल क्लास के हाथ में आप पूरी पावर दे दो तो ये बिल्कुल भी सही नहीं है स्टेट के लिए। फिर उनके जो क्रिटिसाइज़र्स हैं वो कहते हैं, दूसरा आर्ग्यूमेंट क्या है, चौथा, कि सोसाइटी को डिफरेंट क्लासेस में डिवाइड कर देना ये बिल्कुल भी सही नहीं है। और ऊपर से जब तीनों क्लासेस बराबर ना हो, किसी के पास बहुत ज़्यादा पावर है, किसी के पास थोड़ा पावर है और किसी के पास कोई पावर ही नहीं है, जैसे ट्रेडर क्लास वो बस प्रोड्यूस ही करते रहेंगे। Plato ने ये बताया ही नहीं है कि वो उनके राइट्स क्या हैं, वो कैसे अपने राइट्स को डिमांड कर सकते हैं। वो बस कहते हैं कि ड्यूटीज़ पूरी करो, सब लोग अपनी ड्यूटीज़ पूरी करो। तो रूलर की तो भाई ड्यूटी है कि रूल करेगा, सोल्जर की ड्यूटी है प्रोटेक्ट करेगा, पर ट्रेडर का क्या, वो तो बस प्रोड्यूस ही करता रह जाएगा। तो फिर वो ये भी कहते हैं कि डिवीज़न ऑफ सोसाइटी जो कर जिस हिसाब से किया गया है, लोगों के अंदर जेलसी भी हो सकती है और फिर वहाँ पे क्लास वॉर जैसी सिचुएशन क्रिएट हो सकती है। अब लास्ट में Plato के जो क्रिटिसाइज़र्स हैं वो क्या आर्ग्यूमेंट देते हैं, वो कहते हैं कि Plato की theory of justice में इंडिविजुअल पे बहुत कम फोकस किया गया है, सारा फोकस स्टेट पे है, स्टेट को ऐसे ठीक करना है, स्टेट को मैं ऐसे justice स्टैब्लिश करनी है, इंडिविजुअल का क्या, उसका क्या है, उसका डेवलपमेंट कैसे होगा, उसके इंटरेस्ट के बारे में क्यों नहीं बात हो रही है। तो ये कह करके वो लोग Plato की theory of justice को क्रिटिसाइज़ करते हैं। तो ये कुछ बहुत ही मतलब इम्पॉर्टेंट जो उनके क्रिटिसाइजर्स के आर्ग्यूमेंट्स है वो मैंने आपके साथ डिस्कस किया। सो, यहाँ पे Plato की theory of justice जो है वो ख़त्म होती है। I hope कि आपको video पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। ये मैटर्स जो ना, जो है ना, जॉट डाउन करने में, कलेक्ट करने में, अच्छी किताबों से पढ़ने में बहुत वक्त लगता है। तो प्लीज़ प्लीज़ video को लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो। नेक्स्ट पार्ट जो है वो जल्दी ही अपलोड हो जाएगा। So thank you so much for watching till now. This is Akanksha Rai signing off.